गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कैसे हैं बेटा आप लोग? अच्छे हैं? बेटा हमने हमारी पाठ्य पुस्तक मेधा का पाठ एक, दो, तीन, चार और पाँच, है ना? ये सारे हमने पढ़ लिए हैं और समझ लिए हैं। और एक कहानी भी हमने पढ़ी है, एकता में बल वाली, है ना? और उसके बाद बेटा ये पाँचों पाठ में से जो भी हमने समझा, वो हम वर्कशीट के थ्रू करेंगे। आगे जो वर्कशीट है ना बुक में, उसमें देखिए इसमें क्या है, वर्कशीट नंबर वन, इसमें एक आपका सीन पैसेज है। आपकी बुक में से जो आपने पढ़ा हुआ है ना, उसी पैसेज को लिया गया है, उसी अनुच्छेद को लिया गया है। तो उसको पढ़ के हमें नीचे वाले प्रश्नों के उत्तर ऊपर वाले पैराग्राफ से ढूंढ करके देने हैं, ठीक है। और उस पैराग्राफ को हम बहुत ध्यान से पढ़ेंगे, उंगली लगा के पढ़ेंगे आप, जहाँ मैं पढ़ रही हूँ आपको पढ़ना है, है ना। गद्यांश पढ़िए और पूछे गए प्रश्नों के सही उत्तर दीजिए। समुद्र के तट पर टिटहरी का एक जोड़ा रहता था। टिटहरी ने वहां अंडे दिए। एक बार समुद्र ने विकराल रूप धारण कर लिया और अपनी विशाल लहरों के बीच अंडों को छिपा लिया। टिटहरी कई दिनों तक अपने अंडों की खोज करती रही, माने वो अपने अंडों को ढूंढती रही। उसे समझ में आ गया कि हो न हो यह करतूत समुद्र की ही है। उसने समुद्र से बार बार अपने अंडों को वापस करने के लिए प्रार्थना की। उसने रिक्वेस्ट की, आप मेरे अंडे अंडों को दे दीजिए। लेकिन समुद्र द्रवित न हुआ, बिल्कुल भी नहीं पिघला, बिल्कुल भी उसको दया नहीं आई, बिल्कुल भी विनम्र नहीं बना, बिल्कुल पोलाइट नहीं बना। उसको नहीं समझा कि भाई मैं अब इसके अंडों को दे दूं। लेकिन टिटहरी ने निश्चय किया कि वह समुद्र को रेत से पाट कर सुखा देगी। टिटहरी ने डिसाइड किया कि मैं रेत के कण उसमें डालूंगी और इसको सुखा दूंगी समुद्र को। वह लगातार अपनी चोंच में रेत भर भर कर समुद्र में डालने लगी और यह कार्य नित्य करने लगी, रोज ये काम को करने लगी। समुद्र ने टिटहरी का मजाक उड़ाते हुए उससे कहा, क्या कहा उसने टिटहरी से? सुनो, तुम्हारा यह प्रयास व्यर्थ है, तुम ये जो कोशिश कर रही हो ना, ये बेकार है, ये किसी काम की नहीं है, तुम्हारा जो पर्पस है सॉल्व नहीं होगा। हम इतने शक्तिशाली और विशाल हैं कि तुम क्या, हमें इस संसार में कोई भी सुखा नहीं सकता। समुद्र ने अपना घमंड दिखाया कि मैं तो बहुत शक्तिशाली हूँ, बहुत ताकतवर हूँ, बहुत बड़ा हूँ, मुझे कोई नहीं सुखा सकता है। तो अब बेटा नीचे प्रश्न दिए हुए हैं, इनके उत्तर हमें ऊपर वाले पैराग्राफ से ढूंढने हैं। प्रश्न एक है, टिटहरी ने कहाँ अंडे दिए थे? समुद्र के तट पर, समुद्र के अंदर, रेत के टीले पर। इसका उत्तर आपको ऊपर वाले पैराग्राफ में मिलेगा और आपको टिक करना है। अब है बेटा प्रश्न दो, टिटहरी ने क्या निश्चय किया? क है, टिटहरी ने निश्चय किया कि वह समुद्र को सुखा देगी। ख है, टिटहरी ने निश्चय किया कि वह समुद्र से दूर चली जाएगी। और ग है, टिटहरी ने निश्चय किया कि वह दोबारा और अंडे देगी। अब तीनों में से जो आंसर सही है ऊपर से ढूंढ के आपको इसका उत्तर टिक करना है, ठीक है। अब है बेटा प्रश्न तीन, टिटहरी ने समुद्र में क्या डालना शुरू किया? क है कंकड़ पत्थर, ख है अपने अंडे और ग है रेत के कण। इन तीनों में से जो सही उत्तर है आपको ऊपर पैराग्राफ में मिल जाएगा, ठीक है। अब है बेटा प्रश्न चार, इस शब्द में एक ही संयुक्त अक्षर आया है। संयुक्त अक्षर का मतलब जानते हैं आप? संयुक्त अक्षर माने दो जुड़े हुए अक्षर मिलके एक अक्षर बनता है, उसको हम संयुक्त अक्षर कहते हैं, ठीक है। तो अब इन तीनों में से कौन सा शब्द ऐसा है जिसमें एक ही बार संयुक्त अक्षर आया है, बाकी में दो बार आया, तीन बार आया। क है व्यर्थ और ख है द्रवित और ग है प्रार्थना। तो ये आपको खुद समझ के लिखना, इसका उत्तर ऊपर नहीं मिलेगा, आपको खुद ही समझना है, है ना बेटा। तो ये समझ के आप टिक करेंगे सही आंसर को। तो हमारी वर्कशीट नंबर वन पूरी हो गई है और कल बेटा अपन जो इसकी वर्कशीट नंबर टू करेंगे उसको आप थोड़ा सा पढ़ के देखना। धन्यवाद। यही आपका गृह कार्य है।